गोमुक आसन यह आपको सामने की और फैला लीजे इस शेटिक कमर को सीधा रखिए और उसके बाद आपको अपना राइट लेक जो है नीचे की और लाना है अपने दिखा देती हूं क्या करना है इस जो हीुशा को को इस तरह से आपको अपने हिप के नीचे रंग दे लें बैठने नहीं है इसको खलका सा इधर की और ताग कि एरी और हिप साथ में मिल जाए इस तरह स्था के आपको करना है और यह वालोस ओलएग है उले इसको इस तरह से कि आपकी एग टूली एक दूसरे के ऊपर नहें को सामने से दिखाताए प्रको इस तरह से रखते हुए यह देखिए एंगल कर लोगों इस तरह से होता है वह गलत है नी बहुत उसमें जा रही है या फिर बहुत जादा अंदर कर देते हैं ओवर स्टेच कर देते हैं तो इसको सिरफ नीज के ऊपर आना चाहिए एक नीज के दूसरे पैलर में होने आपकी एड़ी के पर आपको हलका सा प्रेस करना है बैचना है और यह पर बाहर के तब जितना पास उसके उतना और एक कमफर्टीवल पॉस्ट्टर में कमर को सीधा रखना है यह आपका फाइनल पॉस्टर है लेग के कोडिक अब इसमें हाथों की मुद्रा क्या है जो कर देता है और नीचे वाला हाथ लेटाते हुए पीछे हाथ को लॉक करना है ध्यान से आपको पकड़ना है मैं अभी आपको दिखाते हूं किस तरह से आप इसको पकड़ सकते और आखे बंद करके पूरा ध्यान अपने श्वास और श्रीर की और लगाना है गर्दन को सीध लिगा तो रचे दिखाते हूं आपको किस तरह से करने यह संय अपने ऊपर हाथ किया और नीचे से इस तरह से पकड़ लिया को सकते हैं मतलब आपको देखना है किस लेवल पर हैं अगर आपके जो नीज हैं बहुत ज्यादा फोल्ड नहीं हो रहे हैं तो आपको यासन बिल्कुल अवाइड करना है पहले दीरे-दीरे कुछ और आसनों को अपनाए उसके बाद गोमुखासन में आए गोमुखासन करते हुए जिनको नी में प्रॉबलम है जोडों में दर है कंथे में कोई इंजरी होई है को चोट लगी है गर्दन में कुछ प्रॉबलम है या आपकी बाजुओं में भी कुछ कोहनी में कुछ प्रबलम हुई है चोट लगी दिकत हुए तो भी आपको यासन अवाइड करना है गोमुखासन के ज़ादा प्राब्ल है तो नहीं करना है लिकिन हम हलके-फुल की पेईं में यह आसन कर सकते हैं और किसी expert के राय में ही कर सकते हैं तो यह legs को काफी मजबूत करता है आपके heels, ankles, calves, knees, thighs, hips को काफी healthy करके रखता है आपके cytica के pain को और back pain को भी remove करता है जब आपके heart posture सीधा होता है तो आपके जब जो उपर का एरिया है जुके वे कंधे जो है काफी अच्छे fine posture में आते हैं और सीधे हो जाते हैं मलब posture की deformity को remove करता है आपकी arms को tone बनाता है जितना आपके चाब करते हैं आपकी आंस टोन होती है आपकी जो अपर बॉड़ी है काफी लचीली हो जाती है और ये डाइबेटीस के लिए भी काफी अच्छा आसन है गोमखासन जिनको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है या कंधों में प्रॉब्लम है दिक्कत है दर्ध है तो उसको भी रिमूब करता है ध्यान रखना है कि ओवर स्ट्रेचिंग ना हो जिनको अस्तमा है मतलब ये आपके फेफडो को काफी ऑक्सिजन ब्रदान करता है तो अस्तमा जिनको है उनके लिए भी काफी अच्छा पोस्टर है काफी अच्छा आसन है को मुखासन मन को भी शान करता है एकागर करके रखता है जिन जो लोग ध्यान करते हैं वो ये आसन ज्यादातर पोस्टर को इस पोस्टर को अपनाते हैं तो ध्यान के पॉइंट अफ यू से भी ये आसन बहुत ही अच्छा है मतलब आप ध्यान में आपको हाद उपर नहीं करने हैं सिर्फ इस पोस्टर में बैठ कर भी आप ध्यान कर सकते हैं तो ये कुछ साथानिया और कुछ लाब जो आप देख कर समझ कर सीख कर पोस्टर को अच्छी तरह से कर सकते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा हम फिर मिलते हैं धन्यवाद